<clears throat> Now today we will discuss uh, a unit of S, uh, this uh, science. Science में आज हम फिजिक्स लेंगे और फिजिक्स में आज हम मोशन के बारे में पढ़ेंगे कि मोशन क्या होता है, ठीक है। क्लास नाइन्थ में आज हमने फिजिक्स पढ़ना है। तो सबसे पहले मोशन को शुरू करने से पहले हम फिजिक्स की तरफ आएँगे कि फिजिक्स है क्या, है ना। जैसे हमने बायोलॉजी पढ़ा, बायोलॉजी में हम जोलॉजी को पढ़ते हैं, बॉटनी को पढ़ते हैं, तो फिजिक्स है क्या चीज़, what is physics, ठीक है। तो फिजिक्स एक ग्रीक वर्ड है, physics is a Greek word, ये एक ग्रीक वर्ड से निकाला गया है, F U S I S, physis, ठीक है। और इस फ्यूजिस का मतलब होता है नेचर, ठीक है। तो यहां से हमें एक आइडिया आता है कि हम ऐसा भी कह सकते हैं कि नेचर की स्टडी को क्या कहा जाएगा, नेचर की स्टडी को कहा जाएगा फिजिक्स। क्या नेचर की स्टडी को क्या कहा जाएगा, फिजिक्स। तो फिजिक्स को हम कैसे डिफाइन करेंगे, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, it is the branch of science, ऐसे भी लिख सकते हो आप, it is the branch of science which deals with the study of, which deals with the study of nature and natural phenomenon, ठीक है। यहां तक समझे आप? मतलब सिंपल में आपने याद रखना है फिजिक्स का मतलब क्या है, फिजिक्स का मीनिंग क्या है। सिंपल में ऐसी ब्रांच साइंस की जो सिर्फ डील किस पे करती है, नेचर और नेचुरल फिनोमिनन को डील करती है। आई बात समझ में? तो फिजिक्स में बहुत सारी ब्रांचेस आती हैं, ठीक है। तो जनरली अगर हम देखें तो फिजिक्स को दो ब्रांचेस में क्लासीफाई किया गया, जनरल बात हम कर रहे हैं, ठीक है। फिजिक्स में एक आती है क्लासिकल फिजिक्स, एक आती है classical physics, and second is known as modern physics, ठीक है। फिजिक्स की वेरियस टाइप्स हैं, वो ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है आपने, आपने सिंपल में याद रखना है फिजिक्स क्या है, नेचर और नेचुरल फिनोमिनन को स्टडी करने की इस ब्रांच को कहा जाता है फिजिक्स, ठीक है। अच्छा, अब फिजिक्स में हम पढ़ेंगे आज जो हमारा टॉपिक होगा that is motion. आज हमारा टॉपिक क्या है, मोशन। मोशन क्या है, मोशन के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक। देखिए, मोशन शुरू करने से पहले आपको एक चीज समझ आनी चाहिए, रेस्ट किसको कहते हैं और मोशन क्या होता है। अगर हम ऐसे बोलेंगे रेस्ट का मतलब आराम, लेकिन फिजिक्स में आराम किससे कहा जाता है, रेस्ट किसको कहेंगे, समझने की कोशिश कीजिएगा। सपोज करो ये पेन है और ये पेन मैंने इस नोटबुक के ऊपर रखा है, ठीक है।
अब इस पेन को मैं यहाँ से ना उठा रहा हूँ ना इसको मैं हिला रहा हूँ, ये अपनी जगह है, ठीक है। तो मैं अभी इसको कहूँगा ये पेन जो है ये अभी किसमें है, ये पेन अभी रेस्ट में है। क्यों है ये रेस्ट में? क्योंकि मैंने इसकी पोजीशन को चेंज नहीं किया है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। अगर मैं इसकी पोजीशन को चेंज करता हूँ विद रिस्पेक्ट टू टाइम तो ये पेन जो है ये मोशन में आ जाता है। आई बात समझ में? जैसे book laying on a table, एक बुक जो है वो टेबल पे पड़ी हुई है तो वो भी रेस्ट में है। बात समझे आप? ये पेन जो है ये भी रेस्ट में है। हाँ, अगर मैंने इसको उठा लिया तो ये पेन जो है ये मोशन में आ जाता है। तो रेस्ट को हम कैसे डिफाइन करेंगे? रेस्ट में आप सिंपल में लिखोगे an object is said to be, ऐसे लिखोगे an object is said to be at rest. हम एक ऑब्जेक्ट को ऐसे कह सकते हैं कि वो रेस्ट में कब है, when it does not changes its position with time with respect to surrounding. ठीक, यहां तक समझे आप? हाँ, इसमें आप एग्जाम्पल लिख सकते हो रेस्ट में, जैसे मैंने आपको बताई एक example, a book lying on the table, a book lying on the table, एक एग्जाम्पल। दूसरी एग्जाम्पल इसमें लिखोगे a person sitting in a chair, a person, कोई व्यक्ति चेयर पे बैठा है तो वो भी रेस्ट में है। आई बात समझ में? ये था रेस्ट। नो, अब मोशन क्या है? तो मोशन में क्या होगा, ऐसे यहीं पे लिख सकते हो आप, an object is said to be, an object is said to be in motion. हम, आ, किसी ऑब्जेक्ट को मोशन में तब कह सकते हैं if it change its position with time with respect to surrounding. ठीक है, तो हम ऐसे लिखेंगे an object is said to be in motion if, if it changes its position with respect with changes its posi-, position with time with respect to सराउंडिंग्स, ठीक है, आई बात समझ में? ये था रेस्ट क्या होता है और मोशन क्या होता है। अब देखिए जो मोशन है, मोशन के वन डायमेंशन भी है, मोशन का टू डायमेंशन भी है, है ना, इतना ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है। मोशन के थ्री डायमेंशन भी है। आपने सिंपल में याद रखना है कि रेस्ट क्या है और मोशन क्या है। आई बात समझ में? अगर ये दो चीजें आपको समझ आई तो हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है। कंसेप्ट को समझने की कोशिश कीजिए। एक था रेस्ट, सेकंड था मोशन। अब हम दो चीजों को कंपैरेटिवली लेंगे। अब हम पढ़ेंगे डिस्टेंस क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। अब हमने ये दो चीजें पढ़नी है कि what is distance and what is displacement, ठीक है। डिस्टेंस होता है कोई बॉडी है वो एक्चुअल पाथ कितना कवर करती है, एक्चुअल पाथ, एक्चुअल पाथ कितना कवर करती है जब वो बॉडी मोशन में होती है, तो उसे कहा जाता है डिस्टेंस। आप ऐसे लिख सकते हो उसको, the actual path, क्या लिखोगे इसको, the actual path covered by a body with covered, the actual path covered by a body or object during motion, ठीक है, मोशन में एक्चुअल पाथ उसने कवर किया तो उससे कहा जाता है डिस्टेंस। क्या कहा जाता है उससे? डिस्टेंस। तो डिस्प्लेसमेंट को कैसे लिखोगे? डिस्प्लेसमेंट को सीधा the shortest distance between, मतलब सपोज करो हमारे पास ये कोई एक ऑब्जेक्ट है, इसने यहां से यहां तक डिस्टेंस कवर कर दिया, ठीक है, तो इनके बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा वो हो गया डिस्प्लेसमेंट, उससे हो गया डिस्प्लेसमेंट। मतलब ये बॉडी यहां से यहां तक जा रही है, यहां पे इसको कुछ कर्व्स भी आ रही हैं, ठीक है, तो इसने जो यहां से डिस्टेंस कवर किया from this point, from point A to point B, कोई एक बॉडी ट्रेवल कर रही है ए पॉइंट से बी में, ठीक है, उसने एक्चुअल पाथ कितना कवर किया उसको हम कहते हैं डिस्टेंस। तो शॉर्टेस्ट पाथ जो कवर करेगी उसको कहा जाता है डिस्प्लेसमेंट। क्या, क्या कहेंगे हम उसको? उसको हम कहेंगे डिस्प्लेसमेंट। क्या कहेंगे उसको हम? उसको हम कहेंगे displacement. The shortest distance between, इसको कैसे लिखोगे आप? The shortest distance between, B upon W होता है ये बिटवीन, ठीक है, the shortest distance between initial position and final position, initial position and final position, initial position and final position is called displacement, is called as displacement, ठीक है। और याद रखना इनिशियल पोजीशन को, जो इनिशियल पोजीशन है उसको लिखा जाता है म्यू से, इनिशियल पोजीशन को म्यू से, ये म्यू का सिंबल है, और फाइनल पोजीशन को लिखा जाता है न्यू, न्यू से, ये म्यू है और ये न्यू है, ठीक है, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन। समझ आई आपको? अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में हम, अ, फर्क को भी जानने की कोशिश करेंगे कि इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं, ठीक है। अब देखिए जो डिस्टेंस है it is a scalar quantity, ये क्या है, ये स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। जो भी फिजिकल क्वांटिटी है, फिजिकल क्वांटिटीज दो तरह की होती हैं, एक होती है स्केलर क्वांटिटी और दूसरी होती है वेक्टर क्वांटिटी। स्केलर क्वांटिटी में आपने याद रखना है स्केलर क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड होता है, मैग्नीट्यूड जरूरी है लेकिन इसकी डायरेक्शन जरूरी नहीं है, ठीक है। स्केलर क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता है। स्केलर क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता है। वेयर एज अगर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे तो डिस्प्लेसमेंट जो है it is a vector quantity. क्या है ये? ये डॉट प्रोडक्ट है, वेक्टर क्वांटिटी। वेक्टर क्वांटिटी का मतलब इसका मैग्नीट्यूड भी होता है और इसकी डायरेक्शन भी होती है। आई बात समझ में? एक स्केलर क्वांटिटी है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। अगर हम डिस्टेंस की बात करेंगे तो डिस्टेंस जो है, डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं होता, ठीक है। हम ये कह सकते हैं कि इट्स वैल्यू, डिस्टेंस की जो वैल्यू है, डिस्टेंस वैल्यू कैन, जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस की वैल्यू जो है कैन नेवर बी नेगेटिव, है ना, ये नेगेटिव नहीं होता। हम ये कह सकते हैं कि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव आएगा, डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव आएगा, ऐसा भी हम कह सकते हैं, ठीक है। और डिस्टेंस को, डिस्टेंस को किसमें मेजर किया जाता है? अगर डिस्टेंस की बात करेंगे तो इसका एसआई यूनिट, एसआई मतलब standard international unit, SI unit क्या है इसका, इसकी अगर हम एसआई यूनिट की बात करेंगे तो, अ, डिस्टेंस को, डिस्टेंस को मेजर किया जाता है लेंथ, और लेंथ का यूनिट आपको पता है, लेंथ का यूनिट क्या है, मीटर, है ना। इसको किससे एक्सप्रेस किया जाता है, इसको एक्सप्रेस किया जाता है एसआई यूनिट मीटर। आई बात समझ? तो डिस्प्लेसमेंट क्या है, डिस्प्लेसमेंट मैंने आपको बताया ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, और हमेशा याद रखना ये डिस्प्लेसमेंट ये पॉजिटिव भी होता है, ये जीरो भी होता है और ये नेगेटिव भी होता है, क्योंकि एक्चुअल डिस्टेंस हमने निकालना है। तो एक्चुअल डिस्टेंस निकालेंगे जब, हो सकता है वो जीरो आ जाए, हो सकता है वो नेगेटिव आ जाए, या हो सकता है वो पॉजिटिव आ जाए। आई बात समझ? उसके बाद आपने याद रखना है कि इसका अभी एसआई यूनिट जो है इसको भी हम एक्सप्रेस, इसका जो एसआई यूनिट है उसको भी हम लिखते हैं मीटर में एक्सप्रेस करते हैं। चलिए, अगर आपको इतना, I hope कि आपको इतना समझ आया है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट आपको समझ आया होगा, ठीक है। तो आज के लिए चलिए ये तो शुरुआत थी, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपको स्पीड और वेलोसिटी के बारे में भी बताने की कोशिश करेंगे।